हम सभी ने थ्री इडियोट्स वन देखी है और उसमें एक डायलोग है बाकी के इडियोट्स का क्या हुआ? क्या उन्हें वे यहाँ छोड़े है? तो उस फिल्म का एक डायलोग हमें से कई लोग अच्छे से समझते हैं वो है जब फ्रेंड फेल होता है तो दुख होता है जब फ्रेंड टॉप करता है तो और ज़्यादा दुख होता है और मेरा प्रश्ण ये है कि क्या ऐसा मैसूस करना ठीक है और अगर नहीं तो आप उस भावना को आज के दौर में कैसे छोड़ सकते हैं? देखिए, क्या आपने चार्ल्स डाविन के बारे में सुना है? इंसानी विकास नाम की एक चीज होती है और कोई नहीं कहता कि विकास पूरा हो गया है आज कुछ नियूरो साइंटिस्ट कह रहे हैं कि आपके और चिंपैंजी के डियने में बस एक दशमलव दो तीन प्रतिशत का फर्क है एक दशमलव दो तीन प्रतिशत बहुत बड़ा फर्क नहीं है, है न? तो विकास की समस्या है अगर आप खुद को अपने हाथों में नहीं लेते तो आप बहुत आसानी से एक दशमलव दो तीन प्रतिशत पीछे चले जाएंगे अब वो क्या था? मैं वो वाक्य दोहरा नहीं सकता पर अगर आपका दोस्त सफल होता है तो आप उदास हो जाते हैं अगर वो बहुत सफल होता है तो आप बहुत उदास हो जाते हैं तो आपने खुद को ऐसा बना लिया है कि जो भी हो आप खुश नहीं हो सकते आप खुद को हराने के लिए तैयार हैं चाहे जो हो जाए आप खुश नहीं होंगे अगर आप मेरी बात समझना चाहते हैं तो बैंगलूरू की एक मुख्य सड़क पर खड़े हो जाईए गरीबों को छोड़ दें जो सड़क किनारे चीज़ें बेचते हैं उन्हें छोड़ दें सिर्फ BMW, Mercedes वेगर जो भी बैंगलूरू में मौजूद हों सिर्फ सपनों की कारों को देखें क्योंकि आप में से कई लोगों के भी ऐसे सपने होंगे बस उन लोगों को देखें आपको लगता है उनमें आनंद फूट रहा है ये कारें चला कर नहीं, अगर वो चोरी की कार हो सिर्फ तभी खुशी नजर आती है वरना वे असफल हों तो हर हाल में दुखी होंगे क्योंकि जीने का तरीका ही ऐसा है ऐसे जिया जाए तो ये किसी भी तरह काम नहीं करेगा क्योंकि ये आपके बारे में भी नहीं है हमेशा किसी और के बारे में है बात कभी आपकी नहीं होती सरल चीज ये है देखिए, अगर आपकी खुशी, उदासी, आनन्द और दुख आपके आसपास की कोई चीज या व्यक्तिते करता है तो आपके खुश होने के संभावना बहुत कम है हाई या ना? क्या ये सच है कि इनसानी अनुभव अंदर पैदा होता है? हलो? हलो, मैं आप सभी से पूछ रहा हूँ क्या ये सच है कि इनसानी अनुभव, आनन्द या दुख, पीड़ा या पर्मानन्द, पागलपन या समझदारी सभी अंदर पैदा होते हैं? अगर आप मैनेजर हैं, अगर आप मैनेजर बनने वाले हैं, तो कम से कम जो अंदर होता है, वो आपके अनुसार होना चाहिए? क्योंकि मैनेजमेंट का बुनियादी मतलब है वैसी परिस्थितियां बनाना जैसी हम चाहते हैं? हाँ, management मतलब क्या, परिस्थितिया वैसी बनाना जैसी हम चाहते हैं, दुनिया आपके अनुसार नहीं चल रही, कम से कम इसे आपके अनुसार चलना चाहिए, वरना ये कैसी management है, यहाँ सिर्फ एक वेक्ति है, वहाँ हजारों हैं, वो शायद आपकी न सुने, उनकी अपनी च चाहते हैं, अगर जो आप चाहें, वो हो जाए, तो आप खुद को आनंद में रखेंगे या दुखी, अभी चुन लीजे, मैं आशिरवात देने वाला हूँ, अगर आप चुन पाते, तो आप आनंद में रहते या दुखी, आनंद में, बिलकुल, जब ऐसा नहीं होता, त तो परिशानी, अगर आप यहां से बाहर नहीं निकल पाते, तो परिशानी है, आपको यह जगह इतनी पसंद है, कि आप यहां रुकना चाहते हैं, ऐसा नहीं है, आपको यहां आना है, और बाहर जाते समय दूसरों से आगे भी होना है, हर चीज आपके बारे में कभी नही होते हमेशा किसी और चीज के बारे में होती है बाहरी स्थिती बदलती रहती है ये लोग आज ऐसे हैं पर कल पता नहीं क्या बोलेंगे हां कल सुबह पता नहीं वे क्या बोलेंगे अगर आपके होने का तरीका ये सब ही लोग तै करते हैं तो आप उलच जाएंगे ये बात त जब आप इस तरह उलज जाएं, देखिए, आप खुद को दोस्त कहते हैं, वे फेल होते हैं, तो आप दुखी होते हैं, वे पास होते हैं, तो आप और दुखी होते हैं, ऐसी स्थिती में हमें दोस्त शब्द का इस्तमाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए, मुकाबला है, मैं दोस्त सफल होता है, तो क्या आपको बहुत खुश नहीं होना चाहिए? अगर दोस्ती सची हो तो, दोस्ती के बाद छोड़ दीजे, इस समस्या का मुख्य कारण है कि हमने इस इंसानी मशीन को अपने हाथों में नहीं लिया है, ये वैसे नहीं चल रही है जैसा हम चाहते हैं क्या ये सच है कि आपका शरीर अभी इस धरती पर सबसे अच्छी केमिकल फैक्ट्री है? ये सच है, ये धरती की सबसे जटिल और गुड़ केमिकल फैक्ट्री है प्रश्न सिर्फ यही है कि आप एक अच्छे CEO हैं या बुरे CEO क्योंकि आप अच्छे CEO हैं तो आप आनंद की केमिस्ट्री बनाएंगे बुरे CEO हैं तो ये सब होगा आपका उद्योग वैसे चलना चाहिए जैसा आप चाहते हैं कम से कम ये छोटा सा उद्योग कर दो आप चाहिए आप चाहिए अच्छे